रात को ग्यारह बज के बत्तीस मिनट पर जब जमीन हिलने लगी और भूकंप आया, तब मानो एकदम से डर लगने लगा और लगा कि ये आखिरी दिन है। हम अपनी बात बताएं तो हम जमीन पर लेटे हुए थे और ऊपर का पंखा अचानक हिलने लगा। जमीन पर लेटे थे इसीलिए जमीन का कंपन कुछ ज्यादा ही महसूस हुआ और लगभग लगभग 30-40 सेकंड तक ये चलता रहा और उतने देर में हमको ये समझ में आ चुका था कि पटना में भूकंप आया है। और उसके बाद महज 30-40 सेकंड के बाद ही बाहर से आवाज आने लगी। लोग रोड पर निकल चुके थे और सोशल मीडिया तस्वीरों से भरा पड़ा था। सब लोग एक दूसरे का हाल जान रहे थे और पूछ रहे थे कि भूकंप आया था तो आप ठीक तो है ना। और पटना के सड़कों पर एकदम से लोगों की भारी भीड़ आधी रात को जमा हो गई थी। ये कहानी कल ही रात की है, ग्यारह बज के बत्तीस मिनट की है और रिक्टर स्केल पर उस भूकंप की तीव्रता को जब मापा गया तब वो 6.4 था। 6.4 का भूकंप ऊपर की बिल्डिंगों को गिराने का क्षमता रखता है, खिड़कियों को तोड़ने का क्षमता रखता है, जो शैंडिलिया यानी कि जो झालर आपके घर में छत पर लगा होता है उसको गिराने की क्षमता रखता है। और कल नेपाल था उसका हॉटस्पॉट और वहीं से दिल्ली, गाजियाबाद, यूपी और बिहार के लमसम 15 जिलों में भयंकर भूकंप आया था। भारत से अब तक ऐसी कोई खबर नहीं आई है कि किसी भी जान माल का नुकसान हुआ है, लेकिन अगर नेपाल की तबाही के मंजर का स्थिति आपको जानना है तो ये तस्वीर आपके लिए काफी है। नेपाल की स्थिति यह है कि अब तक एक सौ उनतीस लोगों की जान चली गई है और ये देखिए घर कैसे ढह गया है। इसके बाद ये भी स्थिति आप देख लीजिए, एकदम से लोग घर से बाहर निकले हुए हैं और यहां भी आप देख सकते हैं कि घर से बाहर सारे लोग निकले हुए हैं। देखिए, जब भूकंप आता है तो उसके बाद आफ्टर शॉक इफेक्ट होता है एक, मतलब कि भूकंप के बाद हल्का सा झटका और लगता है और इसके कारण भी लोग घर के भीतर नहीं घुस रहे थे। और पटना में, आरा में, गया में, सिवान में, छपरा में और ऐसे 15 जिलों में 6.4 की तीव्रता से कल भूकंप आया था। नेपाल इसका मुख्य केंद्र था और इसके अलावा भारत में, मध्य प्रदेश में, दिल्ली में, उत्तर प्रदेश में, गाजियाबाद में 6.4 के ही रिक्टर स्केल की तीव्रता से भूकंप आया। खुशी की बात यह है कि भारत में कोई भी नुकसान की खबर अब तक नहीं आई है, लेकिन जहां मुख्य मुख्य केंद्र था यानी कि नेपाल में, नेपाल के काठमांडू से लमसम लमसम 300 किलोमीटर दूर एक जगह है, वहीं उसका मुख्य केंद्र था। जमीन से 10 किलोमीटर अंदर उसका मुख्य केंद्र था, जहां से धरती हिलना शुरू हुई, धरती में कंपन हुआ और वहां पर एक तीस लोग अब तक अपना जान गंवा चुके हैं, एक हजार लोग अस्पताल में भर्ती हैं और वो लोग बुरी तरीके से घायल हैं और कई घर ध्वस्त हो गए हैं, बिल्डिंगें गिर गई है और स्थिति को काबू करने के लिए नेपाल की प्रशासन, नेपाल की सरकार मुस्तैदी से काम कर रही है। पटना की बात करें तो पटना आधी रात को सड़कों से पटा पड़ा था, सारे लोग घर से नीचे उतर गए थे और कोई भी घर में घुसने को इसलिए तैयार नहीं था क्योंकि आमतौर पर धारणा होती है कि भूकंप आया तो अगले एक दो घंटे में फिर से आएगा, जो आफ्टर इफेक्ट होता है वो फिर दिखता है, एक शॉक टाइप का लगता है, कंपन होती है धरती में और इसी का डर लोगों को सता रहा था और इसी के चलते लोग जाने से बच रहे थे और घर लोग गए हैं एक बजे के आसपास। ग्यारह बज के बत्तीस मिनट एग्जैक्ट टाइम है जब भूकंप छह दशमलव चार की तीव्रता से आया था और बिहार के पंद्रह जिलों में आया था। इसके अलावा भारत के पांच सात राज्यों में आया था। नेपाल इसका केंद्र बिंदु है और नेपाल में जहां हुआ था वहां से पटना और बिहार नजदीक है। आपको पता है कि बिहार अपना बॉर्डर शेयर करता है नेपाल से, जिसके कारण बिहार में भी बहुत तेज कंपन हुई थी। मिला जुलाकर कोई भी हताहत की खबर नहीं आई है, जो ठीक ठाक खबर है। लेकिन नेपाल के लिए आप लोग दुआ करिए, कई बिल्डिंगें ध्वस्त हो गई हैं, एक सौ तीस लोग अपना जान गंवा चुके हैं, एक हजार लोग बुरी तरीके से घायल हैं और ये सब बिल्कुल भी मानवता के लिहाज से ठीक नहीं है। आपके क्या विचार हैं, आपका भूकंप का कल रात का क्या एक्सपीरियंस था, कमेंट बॉक्स में शेयर करिएगा। मेरा नाम प्रशांत है, बहुत बहुत धन्यवाद।